दोस्तो किया मोटर्स कार जब लास्ट में एवेंट हुआ था उसमें बिसिकली येसा बताया गया था कि किया वाले इंडिया में जो कार लॉंज करेगे वो SUV सकार होंगे यानि कि सेडान सकार है वो फिर जो हैच बैक कार साथ है उनस पर किया वालों का फोकस नहीं होगा इंड और इंडिया में जो यहार को हमने की इसको बता दो यह किया वालों की कोई कार नहीं है इसको किया ने वह 2018 में लॉंज किया था गलोबली और उसके बाद 2014 में ऑब कि आने युक्षिय युक्षड का वर्जन आता है उसको बिंट्रेस्ट किया तो यह किया कि नई कर नहीं है लेकिन किया ऐसा पलांट कर रही है कि jumper है वो इंडिया में लाएगी आनिक आ स्टार्टिंग मैं को बता है कि इसाउं धैलिशा करदा थीजिप है किर ये सक्थेशी हूं नहीं है तो ये कार वह देखने को मिलने कि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि मैं डेली बेस पर इस चैनल पर ऐसे न्यूज अपडेट लाता रहता हूं तो जिसके वज़े से आप डेली अपडेट रहो फिर दोस्तों में इसकी डिजाइन और लुक्स की बात करूं तो जो डिजाइन वह में टॉल बोई डिजाइन कह सकते हैं कि यह से में डिजाइन देखने को मिल रहा है उसी के साथ इसके फ्रंट में बहुत ही बड़ी यानिकि लार्ज ग्रिल देखने को मिल रही है जैसके साथ यानिकि इसके नीचे हमें यानिकि दोनों साइडम कह सकते है तो जो fog lamp आते हैं वो हमें देखने को मिल रहा है फिर दोस्तों इसकी side profile की बात करूँ तो side profile में हमें अट्राइंज के alloy wheels provide किये गए है यानि कि देखने को मिल रहा है उसी के साथ इसके हम back की बात करें तो back में हमें boomerang जो shape आता है या फिर boomerang shape हम कह सकते है तो उसमें जो LED tail lights आती है या फिर tail lamp का unit कह सकते है तो वो हमें देखने को मिल रहा है और दोस्तों हम यहां पर chrome tips के साथ dual exhaust का हमें setup देखने को मिल रहा है फिर दोस्तों इसके inside में हमें यानि की interior में हमें काफी अच्छे जो feature साथे वो provide किये जाएंगे इसका जो top model लगा उसमें हमें 10.25 इंच का जो touchscreen infotainment system आता है उसका support देखने को मिल देगा उसी के साथ यानि कि इस system के साथ हमें android auto and upper carplay जैसी wireless system का support हमें देखने को मिलने वा फिर heads up display उसी के साथ automatic AC, mood lighting फिर power adjustable driver seat उसी के साथ heated front seat यानि कि हम ventil rate seat भी कह सकते है इसको फिर जो web यानि की leather wrap हमें जो steering wheel आता है वो देखने को मिलेगा और उसी के साथ जो gear shifter's knobs आते है यानि की gear knobs आते है वो हमें steering wheel पर देखने को मिलेगे और जो heated steering wheel आता है वो पिर हमें दे safety features में मैं कुछ काफी advanced features है वो इसमें देखने को मिलने वाले है जैसे कि यहां पर मैं बात करूँ तो सबसे पहला है forward collision avoidance assistant with pedestrian detection यानि काफी लंबा नाम है तो दोस्तों यहां पर जो second है वो लेंड की पासिस्टन फिर driver attention warning उसी के साथ blind spot collision warning फिर लेंड चेंजिंग आसिस्टन and उसी के साथ smart cruise control देशे कुछ हमें advanced safety features देखने को मिलेंगे और उसी के साथ जो normal safety की बात करें तो normal safety में हमें front side फिर जो side में हम कह सकते हैं दोनों side और उसी के साथ curtains में airbags का setup साता है वो देखने को मिलने वाला है उसी के साथ electronic stability control फिर vehicle stability management system and ABS with EBD फिर दोस्तों बात करें तो wheel start assistant control and उसी के साथ जो TPMS यानि की tire pressure monitoring system आता है वो हमें normal safety को लेकर उसमें हमें देखने को मिलेगा फिर बात करते हैं इसके power trains की यानि की engines को लेकर तो जैसे मैंने आपको starting में कहा कि globally में दो variant में हमें देखने को मिलती यानि कि 2 version में देखने को मिलती एक है combustion engine और उसी के देखने को मिलता है 1.6 liter का प्रेटोल engine जो की 123 PS का power और 1500 Nm का torque generate करता है जिसके साथ 6 speed automatic transmission provide किया जाता है फिर यहां पर जो दूसरा engine option मिलता है वो है 2 liter का प्रेटोल engine जिसके साथ यानि कि यह जो engine है वो 149 PS का power और 179 Nm का torque generate करता है जिसके साथ 6 speed manual CVT unit है वो यानि की transmission है वो provide किया जाता है फिर दोस्तों यहां पर combustion में तीसरा option देखने को मिलता है 1.6 liter का turbo petrol engine जो की 204 PS का power और 265 Nm का torque generate करता है जिसके साथ 7 speed DCT gearbox से वो provide किया जाता है फिर हम electric power train की बात करें तो जब Kia ने इसका first generation launch किया तो अब इसके साथ 30 kWh की जो बैटरी आती है वो provide की गई थी फ 64 kWh की बैटरी का पैक देखने को मिलता है और इसके साथ यानि की बैटरी यह है उसके साथ हमें liquid cooling system भी देखने को मिल जाता है और इसमें हमें जो electric motor देखने को मिलती है वो 201 HP का power और 395 Nm का torque generate करती है और दोस्तों यह motor की वज़े से 7.6 second में 0 to 100 km per hour की जो speed वो वासिल कर ले देखने करिक दो इन दोस्तों यह जो electric vehicle यानि की electric battery के साथ हमें जो इसका range देखने को मिलता है यानिकежд देखने को मिलता है वो एक चार सो किलो मीटर से 500% मिल जाता है और दोस्तों यह दोनों मैंने आपको बात की तो अभी कुछ शूर नहीं है कि कौनसे पावर ट्रेंज के साथ आएगा या फिर कंबसें एंजिन के साथ आएगा उसके लिए कर अभी किया ने कुछ भी का नहीं कहा है कि हमें कौन से लॉंच करेंगे तो देखते है यह यहना इसी ढहीं तो देखने को मिलता है और दोस्तों कमबसें एजन नि पögर्फंश ने बात करता है वह में अभी जो फॉरैंगर के प्लोबली जो यूनिट चल रहा है उसमें यह पावर ट्रेंश देखने को मिलते हैं तो जब इंडिया में लॉंच होता है तो शूर नहीं किया सकते कि हम यह प्रावर ट्रेंश से वह देखने को मिलेंगे क्योंकि कार्णीवल या फिर जो सेल्टॉस है उसके हमें यानि की 1.5 एकर एंजिन आता है सेल्टॉस का ओर बनेश में इसमें देखने को मिल सेकता है तो ऑफनेश में गदा करता बाइस से रेंखने को कि ईग initiative को स्बस्ब्स्राइब कर देजिए वीडियो को लाइक बाल